स्वागत है आपका जोती स्वास्तू और उपाई के चैनल पे बात करेंगे आज के राशी फल की आज 11 अगस्त 2023 है और दिन है शुक्रवार का तो सिंग राशी और मीन राशी दोनों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा सावन माज चल रहा है और ये कैसन पक्ष है और 11 तिति है जो व्रदी तिति है और 11 तिति का व्रत 12 अगस्त को किया जाएगा चंद्रमा चल रहे हैं व्रशव राशी में 5 बजे तक उसके बाद ही चले जाएंगे मिधुन राशी में आज पूरे दिन चंद्रमा चलेंगे म्रग सिरा नक्षत्र में जो की मंगल का नक्षत्र है तो मं आति साथ काम का दबाव भी रहेगा और मानसिक थकान भी आपको आज ज़्यादा महसूस होईगी यात्रा आपकी हो सकती है और कुल मिला के देखे तो इतनी ज़्यादा आपको भागदोड़ और परिशानी रहेगी कि आपको सब तरफ से मान समान सब कुछ बनावा रहेग पर आपको इतना ज़्यादा संतुष्टी का भाव नहीं आपाएगा तो जो भी यात्रा आप कर रहे हैं उसमें समझ के करें संतोष करके करें और वीकल को बहुत ही सावतनी के साथ चलाएं दस्मे घर में चल रहे हैं चंद्रमा दस्मा घर होता है हमारे केरियर का हमारे आपके अंदर अधिकता रह सकती है क्योंकि मंगल उर्जा का कारक है तो आज आप में उर्जा बहुत ज़्यादा रहेगी अपनी उर्जा को आज सही दिशा में लगाने का प्रियास करें क्योंकि जब ज़्यादा उर्जा होती है तो वह इदर उदर भिखर जाती है या फि उर्जा को सही तरीके सा लगाने के लिए प्लानिक बना के चले क्योंकि आप एक साथ क्या काम करने की सोचेंगे एनर्जी बहुत ज्यादा है उत्सा बहुत अदिक है इस कारण से और मंगल के नक्षेत्र में चल रहे हैं चंद्रमा जो जल्दवाजी भी थोड़ी जी देते ह तो कुरोज से बचें अपने वाणी पे और अपने शब्दों पे आज आपको बहुत अधिक ध्यान देना है पिता का घर भी यह होता तो पिता का स्वास्तियाज नर्म रह सकता है या फिर पिता से आपके मत्वेत हो सकते हैं आज सिंग राशी वालों का खर्चा भी अधिक होएगा साथ ही सहत आय के प्राप्ति के उस् navy कारोबार की दी से बिजनिस और व्यापस अगर आप इंवेस्ट मेंट करते हैं तो इनवस्ट मेंट के लिए बहुत अच्छा दिनया आज आज कोई भी कार्य करना है बड़ी डील करना वीजनिस के अंदर तो रहु काल का ध्य वेपार के शेतर में कुछ भी नया डिसीजन या कुछ बड़ा डिसीजन लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं सिंग राशी वालों की बुद्धी आज बहुत ही तेज रहेगी और सब कुछ उनके चीजों पे आप अची तरह से फोकस कर पाएंगे हर काम आप विवेक से करें कुरोद को त्याक के जग्दबाजी को त्याक के बहुत बढ़िया दिन है इसका आप लाब उठाएं पांच बजे के बाद यह चंद्रमा चले जाएंगे मिथुन राशी के अंदर जो के आपके ग्यार्मे बाव में पढ़ती है ग्यार्मा बाव आ आपको मुनाफ़ा की प्राप्ति होईगी जो लोग ट्रैवलिंग का कारे करते हैं टांस्पोर्ट का कारे है टूर का कारे उनके लिए फायदेबंद है जमीन और लखड़ी के कारे वालों के लिए अच्छा समय है यहां पर भी आपको पांच बजे बाद भी उर्जा बहु क्योंकि आज आप अधिक उसके अंदर उत्सा के अंदर हो सकता आपसे वह ऍवलिस हो जाया तो किसी ने किसी की सल्मार वशलर यह तो घरवालों की सल्मार से काम करें या किसी अग्सपर्ट की सल्मार ने क्योंकि आज आप चीजों को एनेलाइस कर पाएं डंग से इसमें थोड़े सी शंका है बुद्धी तो तेज है परन्तु एनेलाइस करने एनेलेटिक टाइप से काम करने में आपको थोड़े से परिशानी आज हो सकती है लव लाइफ की दर्श्टी से देखें तो चीजों को क 5 बज़े के बीच में भी तनाव रह सकता है तो वेवाइक जीवन के अंदर पार्टनर को समझे पार्टनर को टाइम दे किलियर करें चीजें साथ ही साथ फैमिली को टाइम भी देने से आपका वेवाइक जीवन सुप में बनेगा उपाय क्या करें मंगल के नक्षत्र में च कमेंट में जैसीरी राम लिखे और चैनल बढ़िया लगे आपको तो सब्स्क्राइब कीजिए धन्यवाद अब बात करते हैं मीन राशी की मीन राशी वालों के लिए चंद्रमा चल रहे हैं तीसरे बाव में जो इनके प्राकरम का है एफर्ट का है छोटे वाइवनों का है दिन आपका थोड़ा सा नकारातमक है आपको शांती से काम करना देरे से काम करना साथ ही आपको आज आलस और आराम को त्याक के एक्ट्यू बढ़ना है इसी से आपके कारे बनेंगे चार बच के अठावन मिनिट से पहले पहले अगर यात्रा करते हैं तो ठीक है बागी बा परंतु आपको शत्रों से डढ़ने के बिल्कुल भी जरुत नहीं है, शत्रों आपका कुछ भी नहीं विगाड़ पाएंगे, शेर सट्टे में इंवेस्टमेंट करने के लिए दिन बिल्कुल भी सही नहीं है, उसमें अपना पैसा अगर आप लगाते हैं तो आपको हानी परंतु दिन फिर भी थोड़ा सा नाकारा अत्मक्तु आपको होईगे, जो लोग दबा के लिए अपारी हैं उनके लिए आज का टाइम सही नहीं है, परंतु जो लोग गूड़ विद्याओं को पढ़ते हैं, रहसे में विद्याओं को जानना चाते हैं, या किसी भी तंत् सही है, कुल मिलाके मीन राशी वालों के लिए देखें, तो सेहत पर द्यान देना जरूरी है, वानी पर सेम रखना बहुत ज़्यदा जरूरी है, और अपनी एनरजी को सही दिशा में लगाएं, आज आप कही तरह की प्रॉबलम भी सॉल्व कर लेंगे, और आपके पास धन का आगमन भी हो जाएगा, प्रंतु, दिन फिर भी थोड़ा सा नाकारात्मकता लिये हुए है, क्योंकि कुटंग परिवार में आपकी थोड़ी सी शांती नहीं रहेगी, वहाँ आपको प्रॉबलम हो सकती है, जो लोग रोजगार प्राप्ती के लिए प्रियास रहते हैं, उनके लिए आज का दिन बहुती बढ़िया है, उनके एफर्ट आस काम आएंगे और उनको रोजगार मिल सकता है, क्योंकि तीसरे गर का चंद्रमा जो प्राक्रम का है, आपको अबस्य ही आपके प्राक्रमा में लाब देगा, जो भी पेंटिंग कारे हैं, उनको करने के लि रखना है, बुद्धी मीन राशी वालों के आज बहुत तेज रहेंगे, परन्तु बुद्धी को सही दिशा में लगाएं, सही डिसीजन ले, दिन आपके लिए अच्छा है, कैरियर के इसाब से दिन बहुत अच्छा है, पेंडिंग कारे करने के लिए अच्छा है, बस आस को सुधारे, साथ ये साथ, आप अगर अपने वानी पे सहीम रखते हैं, तो बहुत सारी प्रोडम्स को आप सही कर लेंगे, विद्ध्यारतियों के लिए ठीक है, बाकि अगर उपाय करना चाहें, तो उपाय यही है, कि आज मंगल के नक्सेतर में चल रहे हैं चैद्रमा, तो काफी उड़जावान रहने के लिए, उड़जा को सही जगे प्रियोक करने के लिए, अपने आलश्य को त्यागने के लिए हन्मवान चैलीसा का पार्ट करें, और लच्मी चैलीसा का पार्ट करें, दिन आपके लिए शुभू, चैनल अच्छा लगे, तो सब्सक्राइ किजिए पिलीज दन्यवाद